नमस्कार, आप देख रहे हैं Doordarshan Kisan. वाद संवाद लेकर हाजिर हूं मैं ज्योत्सना। जल के बिना जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती। जल प्रकृति के सबसे महत्वपूर्ण संसाधनों में से एक है। जल के महत्व को इस बात से भी समझा जा सकता है कि दुनिया की बड़ी-बड़ी सभ्यताएं नदियों के किनारे ही विकसित हुई और प्राचीन नगर नदियों के तट, तट पर ही बसे। दुनिया की कुल आबादी का सत्रह फीसदी हिस्सा भारत में रहता है, लेकिन ताज़ा पानी पीने के स्रोत सिर्फ चार फीसदी हैं। बात अगर खेती के संदर्भ में करें तो देश की आबादी का एक बड़ा हिस्सा खेती किसानी से जुड़ा है, लेकिन पानी के बिना कृषि संभव नहीं है। रोजमर्रा का काम हो या फिर हो खेती किसानी, सब में जल का जो एक हिस्सा है वो काफी महत्वपूर्ण है और हम बहुत ही लापरवाही से इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। आज हमें पानी की कमी की समस्या से जूझना पड़ रहा है और हालात ऐसे हैं कि अगर हमने अभी भी पानी का इस्तेमाल सोच समझकर या उचित जल प्रबंधन नहीं किया तो आने वाले समय में हमें इससे पछतावा भी करना पड़ सकता है। जल की कमी की समस्या से निपटने के लिए कैसे करें जल प्रबंधन, कौन से तरीके हैं जिनका इस्तेमाल किया जा सकता है जिससे कि हम जल की बचत कर सकें। देश में इस वक्त कई ऐसे संस्थान हैं जो स्थित हैं जो कि जल प्रबंधन को लेकर कुछ ना कुछ नए कार्य कर रहे हैं। इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के जल प्रौद्योगिकी केंद्र में परियोजना निदेशक professor Man Singh ji, National Academy of Agricultural Sciences के सचिव doctor A K Singh ji, Water Aid के निदेशक विकास कटारिया जी और टाइम्स ऑफ इंडिया के जो हमारे साथ संपादक मौजूद हैं जो कि पर्यावरण और कृषि संपादक हैं विश्व मोहन जी, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। और आप सभी का जो है वो बहुत बहुत स्वागत करती हूं मैं हमारे कार्यक्रम वाद संवाद में। तो बातचीत का सिलसिला शुरू करें उससे पहले आइए देखते हैं एक विशेष रिपोर्ट।
विकास की अंधी दौड़ में हमने प्राकृतिक संसाधन जल का इतना दोहन किया है कि आज हम पानी की कमी की समस्या से जूझ रहे हैं। आज की दुनिया की आधी आबादी को पीने का साफ पानी भी नहीं मिल रहा। भारत भी गंभीर जल संकट की चपेट में है। एक रिपोर्ट के अनुसार जल संकट से जूझ रहे दुनिया के 400 शहरों में से चार भारत में हैं, जिनमें चेन्नई पहले नंबर पर है। भारत में सिंचाई के लिए बनाए गए चौवन फीसदी नलकूपों में भूमिगत जल का स्तर काफी नीचे आ गया है। इसका मतलब जमीन के नीचे मौजूद पानी की मात्रा तेजी से घट रही है। पानी घटने से उसकी गुणवत्ता भी बुरी तरह प्रभावित हो रही है। बात अगर खेती की करें तो आर्थिक उन्नति में कृषि का बहुमूल्य योगदान है, लेकिन जब पानी ही नहीं होगा तो खेती कैसे होगी? ऐसे में जरूरी है कि हम मौजूद पानी का उपयोग काफी सोच समझ कर करें। किसान खेतों में ऐसी तकनीकों का इस्तेमाल करें जिसमें कम पानी में सिंचाई की जा सके। खासकर पानी की कमी से प्रभावित होने वाले इलाकों में उचित प्रबंध द्वारा पानी की उपलब्धता, गुणवत्ता और प्रचुरता की ओर विशेष ध्यान देने की जरूरत है। हमें जल की बूंद-बूंद का सदुपयोग करना होगा और भूजल पुनर्भरण की ओर सक्रिय प्रयास करने होंगे। किसी भी चीज का संरक्षण करने में सबसे अहम बात है कि उस वस्तु विशेष का उपयोग समझदारी और जरूरत के अनुसार किया जाए। किसानों को सिंचाई की उन्नत तकनीकों का उपयोग करना होगा, ऐसी तकनीकें जिसमें कम पानी से ही सिंचाई कर ली जाए। इनमें से एक है फव्वारा सिंचाई पद्धति। फव्वारा सिंचाई को अपनाकर जल प्रबंधन को सुनिश्चित किया जा सकता है। इस विधि से सिंचाई में जल की बर्बादी नहीं होती। इस विधि में सिंचाई क्यारियों में ना करके पाइपों और नोजलों के जरिए वर्षा के रूप में की जाती है। ये विधि जल संरक्षण के साथ साथ मृदा अपरदन रोकने और भू संरक्षण में भी मददगार है। इस विधि से सिंचाई करने से क्यारियों में की गई सिंचाई की तुलना में 30 से 40 फीसदी पानी बचता है। इसके अलावा जल प्रबंधन और उपलब्ध संसाधनों के उपयोग के लिए बूंद-बूंद पानी यानी ड्रिप सिंचाई पद्धति भी एक अच्छा साधन है। बूंद-बूंद विधि से लगभग 60 से 70 प्रतिशत पानी की बचत होती है। ये पद्धति रेतीली मिट्टी और उबड़-खाबड़ भूमि के लिए भी उपयोगी है। वहीं घड़ा सिंचाई पद्धति में मिट्टी के घड़ों का उपयोग करके भी किसान कम पानी में सिंचाई कर सकते हैं। इस पद्धति में 50 से 80 फीसदी तक पानी की बचत होती है। इसके अलावा किसान फसलों को जरूरत के अनुसार पानी दें। विभिन्न फसलों के लिए सिंचाई की जल मांग अलग-अलग होती है। ऐसे में कम पानी वाले क्षेत्रों के लिए जरूरी है कि सिंचाई फसल की जरूरत के हिसाब से ही करें। चूंकि पानी का बड़ा हिस्सा सिंचाई में खर्च हो रहा है, इसलिए बचत भी सिंचाई से ही करनी होगी। इतना ही नहीं, सरकार भी देश में टपक और फव्वारा पद्धति को प्रोत्साहित कर रही है। केंद्र सरकार की ओर से देश भर के किसानों को सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली स्थापित करने पर 50 फीसदी की सब्सिडी दी जा रही है। इसके अलावा राज्य सरकारें भी अलग से अनुदान दे रही हैं। किसी राज्य में 20 फीसदी तो किसी में 50 फीसदी सब्सिडी दी जा रही है। बिहार सरकार तो 90 फीसदी की सब्सिडी उपलब्ध करा रही है।
तो अभी आपने देखी एक खास रिपोर्ट और आज वाद संवाद में हमारा विशेष विषय है किस तरह से जल का प्रबंधन किया जा सके। जैसे कि हमने शुरुआत में ही कहा था कि जल के बिना जीवन की जो है वो कल्पना भी नहीं की जा सकती, चाहे जनमानस हो या फिर पशु हो, हर किसी को जल की आवश्यकता रहती है। तो फिर आइए बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं और मानसिंह जी सबसे पहले आपका रुख करेंगे। आपसे जानना चाहेंगे कि अभी जल की कैसी स्थिति है हमारे देश में, क्या स्तर है जल का इस वक्त?
देखिए, अभी हाल ही में जब Jal Shakti मंत्रालय का गठन किया गया तो देश भर में काफ़ी चर्चाएँ पानी के विषय को लेकर हो रही हैं। जल के बारे में मैं ये कहना चाहूँगा, मैं आशावादी हूँ, हमारे देश में पानी या जल की कमी नहीं है, पर्याप्त है। सिर्फ अगर कमी है तो सुनियोजित प्रबंधन की और इसके बारे में व्यापक तौर से सोचने की ज़रूरत है। चूँकि पानी इतना व्यापक संसाधन है, बगैर इसके जीवन जैसा आपने बताया नहीं चल सकता है, तो इसे एक तरह से जनमानस पूरे लोक सहभागिता से इसके प्रबंधन में कदम रखने की ज़रूरत है। इसका मतलब सीधे-सीधे ये हुआ कि जितने भी नागरिक हैं सबको पानी के बारे में सचेत होकर काम करना पड़ेगा। अगर हम किसानों की दृष्टि से देखें पानी को कि पानी की क्या स्थिति है, तो किसान देखता है कि ज़मीन के सतह के नीचे उसको समस्या है, भारी संकट है, मेरा मतलब ग्राउंड Water से है, भूजल से है। और किसान अगर आजकल आप देखें कि कई राज्यों में बहुत ज़्यादा बाढ़ की स्थिति है, आंकड़े आ रहे हैं कि हर राज्य में, मध्य प्रदेश में, गुजरात में, राजस्थान में सैकड़ों की संख्या में बांधों के गेट को खोल दिया गया है और पानी ही बहता हुआ जा रहा है। तो मुझे ऐसा लगता है कि देशव्यापी स्तर पे हमारे लैंडस्केप पे उतने संख्या में छोटे बड़े बर्तन बनाने होंगे, मेरा मतलब रिजर्वायर बनाने होंगे जिसमें जल का संचयन किया जा सके। और यही एक मार्ग मुझे लगता है कि जो दीर्घकालिक परिणाम देने वाला है वो दे सकता है। और इसमें निश्चित रूप से एक राजनीतिक इच्छा शक्ति के साथ देश के नीति नियंताओं को काफ़ी इन्वेस्टमेंट, पैसे का काफ़ी निवेश करने की ज़रूरत होगी, तभी मुझे लगता है पानी की समस्या का समाधान मिल सकता है।
बिल्कुल, और कई ऐसे सवाल हैं जो हम सबके जो है वो जहन में आते हैं और उन्हीं सवालों पर हम चर्चा कर रहे हैं, उन्हीं का जवाब आज ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं अपने कार्यक्रम वाद संवाद में। यहाँ विकास जी, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि भूमि जल स्तर जो है वो लगातार गिरता जा रहा है, ऐसे में कृषि की क्या भूमिका है इसके अंदर? क्या कृषि इस गिरते जल स्तर को बचा सकता है?
ज्योत्सना जी धन्यवाद। मैं दो तीन तथ्य रखना चाहूँगा अपना मुद्दा क्लियर करने से पहले। भारत में अगर आप देखें, भारत पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा ज़मीनी पानी का एक्सट्रैक्टर है। अगर हम ये देखें कि अमेरिका और चाइना जो दूसरे नंबर पे और तीसरे नंबर पे आते हैं, उन दोनों को एक साथ मिला भी दिया जाए तो भारत अकेले ही करीबन उससे ज़्यादा पानी ज़मीन से निकालता है। 80% पानी भारत की व्यवस्था का केवल कृषि में ही प्रयोग होता है। अगर हम इन चीज़ों को देखें तो मैं एक सामाजिक स्तर की भी बात करना चाहूँगा कि कृषि अंततः है तो सामाजिक स्तर के लिए ही, हम समाज के खान पान उद्यान उसके लिए ही इसका प्रयोग करते हैं। अगर उसको मिला करके हम ये ना कह पाएँ कि ये सारा का सारा प्रबंधन अच्छे से ना हो तो उसका मतलब ख़त्म हो जाता है। अगर हम इसे मिला करके ये बोलें कि कृषि अगर सारा पानी संचयन का प्रयोग कर लेगी तो लोगों के पास पीने के लिए कुछ नहीं बचेगा, और अगर वो बचेगा नहीं तो इसकी व्यवस्था का सारा अंत हो जाएगा। इसको करें कैसे हम, जो आपका सवाल है उसके ऊपर मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर हम कृषि के लिए पानी यूज़ करते हैं तो उस पानी का किस तरह की कृषि व्यवस्थाओं में यूज़ हो, किस तरह के पैटर्न्स के ऊपर, आजकल क्रॉप पैटर्न्स चेंज हो गए हैं, जैसे मान सिंह जी ने भी कहा कि क्रॉप का पैटर्न इतना चेंज हुआ है कि बदलते मौसम के हिसाब से बारिश जिस मौसम में होनी चाहिए उस मौसम में नहीं हो रही है, दूसरे मौसम में हो रही है। तो हमें ये देखना पड़ेगा कितना पानी उपलब्ध है और हम किस तरह की क्रॉप का पैटर्न वहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो अगर हम वो देख करके चलना शुरू करेंगे तो इस मुद्दे पर काफ़ी आगे व्यवस्था की जा सकती है। हम और डिटेल में भी बात कर सकते हैं, जब बाकी पैनलिस्ट अपना पॉइंट रखेंगे तो हम उसके ऊपर भी मुद्दे उठा सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, यही डॉक्टर सिंह, आपसे मैं ये जानना चाहूँगी कि ये जो गिरता जो भूस्तर है जल का, इसको किस तरीके से बचाया जा सकता है? कौन-कौन से ऐसे उपाय हैं जो किए जा सकते हैं, चाहे वो हमारे जो किसान हैं उनके स्तर पर हो या जो हमारे शहर हैं उनके स्तर पर हो, क्योंकि जब भूमि का भूजल स्तर गिरेगा तो जाहिर सी बात है न केवल किसानों को इससे समस्या होगी बल्कि जो शहर के लोग हैं उनको भी काफी दिक्कतें आएंगी।
नहीं, देखिए, जो भूजल की बात हो रही है ये मेरे ख्याल से काफ़ी समय से इस पर चर्चा हो रही है और विशेषकर आप लोगों ने सुना होगा पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कि वहाँ लगातार घटता जा रहा है। और उसके साथ क्या होता है कि जब जल स्तर नीचे जाता है तो उसको पानी को खींचने के लिए जब ज़्यादा बड़ा मोटर लगानी पड़ती है, एनर्जी ज़्यादा लगती है, उसका भी दुष्प्रभाव होता है। तो इन सब के लिए कैसे रोका जाए, तो इसके लिए अब इन्होंने ये कहा है कि एक तो आर्टिफिशियल रिचार्ज, कि किस तरह हम जितना भी फालतू पानी है उसको कैसे वापस हम ज़मीन में डालें जिससे कि वो रिचार्ज करें। तो उसके भी बहुत से तरीके हैं, बहुत से तकनीक हैं बनाई गई हैं। <clears throat> और विशेषकर क्योंकि जो मैं समझता हूँ कि हमारे यहाँ जैसे डॉक्टर मान सिंह ने कहा कि हमारे पास पानी पर्याप्त है, तो अगर हम संसाधनों का देखें स्रोत का, तो मैं भी उसमें पूरी तरह से मानता हूँ। लेकिन जो हमारा प्रबंधन है, जो उसकी दक्षता है, वैसे कहा जाता है कि जो हमारा सतही जल है, सरफेस Water हम कैनाल पानी के बोलते हैं, कि उसकी एफिशिएंसी जो मानी जाती है करीब 36% है। इसका मतलब 64% पानी हमारा व्यर्थ जा रहा है, तो उसको रोकना चाहिए। तो दक्षता का पहली चीज़ है। ऐसी हमारा क्या है कि ग्राउंड Water का जो यूटिलाइजेशन है भूजल का, उस पर भी हमारा कंट्रोल नहीं है। क्यों? क्योंकि जिसका कुआँ है, जहाँ ज़मीन में बोरवेल है, वो उसका मालिक है, उसको आप रोक नहीं सकते, ऐसा कोई लेजिस्लेशन नहीं है, वो जितना चला है। अब हो क्या रहा है, क्योंकि आप कुछ मॉनिटरिंग नहीं कर रहे हैं। उदाहरण के लिए हम ऐसे राज्य हैं जहाँ पे बिजली फ्री है या बहुत कम दाम पे है, तो वो ज़रूरत से ज़्यादा पानी निकालते हैं उसमें से, पहली चीज़। ऐसे ही सतही जल होता है, जितना पानी चाहिए उससे ज़्यादा वो डालते हैं, तो जो ये एक्सेस Water है इससे पर्यावरण में नुकसान होता है। और जैसा आप देख रहे हैं कि भूजल नीचे जाता है। और ज़्यादा पानी के और नुकसान ये है कि जो <clears throat> उर्वरक या कुछ डाले जाते हैं वो भी पानी के साथ नीचे जाके ग्राउंड Water को कंटेमिनेट करते हैं, और ये सब पंजाब और हरियाणा में देखा जा रहा है। तो सबसे पहले हमारा है कि जो उसका इस्तेमाल कर रहे हैं उसको ढंग से इस्तेमाल किया जाए, और ज़रूरत से ज़्यादा पानी देने से पैदावार नहीं बढ़ती है, पैदावार कम होती है। ये समझाना किसान के लिए बहुत ज़रूरी है, पहली चीज़।
हम्म।
दूसरी ये कि जो ज़्यादा पानी डालता है वो अंत में पर्यावरण पर असर, बुरा असर डालता है, तो ये चीज़ समझते नहीं है।
ये विश्व मोहन जी, यहाँ पर मैं आपसे जानना चाहूँगी, क्योंकि आप पर्यावरण और कृषि संपादक हैं, आ, हर चीज़ को हम ग्लोबल वार्मिंग के साथ जोड़ देते हैं, तो यहाँ पर अगर इसको जोड़ा जा सके तो वो कितना ठीक है? जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि भूमि का जो जल स्तर है वो गिरता जा रहा है, घटता जा रहा है, और दूसरी तरफ जो जंगल हैं, जो पहाड़ हैं, वो भी काटे जा रहे हैं लगातार। तो इससे क्या हो रहा है कि शहरों में, गांव में जो है वो बाढ़ की स्थिति बनी हुई है। तो क्या इसको भी हम ग्लोबल वार्मिंग के साथ किसी तरह से जोड़ सकते हैं या नहीं, कितना ठीक रहेगा?
देखिए, ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, ये फैक्ट है, उसके कारण क्लाइमेट चेंज हो रहा है।
हम्म।
तो जिस एरिया में वर्षा कम होती थी, अब आपने महसूस किया होगा कि उस एरिया में वर्षा ज़्यादा हो रही है, या पे जहाँ पे
बिल्कुल, जैसे कि राजस्थान में कभी हमने वर्षा का इतना कभी सुना ही नहीं कि राजस्थान जैसी जगह पर बाढ़ की स्थिति है, लेकिन अब वहां पर भी बाढ़ आ रही है।
तो क्लाइमेट चेंज एक रियलिटी है, आ, हमें अडाप्ट करने की ज़रूरत है अपने आप को कि कैसे क्लाइमेट चेंज हो रहा है तो हम अपने आप को अडाप्ट कैसे करें।
हम्म। हम्म।
तो एडाप्टेशन की जब बात होती है, मतलब कि अब जिस एरिया में पानी की कमी है या जिस एरिया में पानी हम बहुत ज़्यादा यूज़ कर चुके हैं, अंडरग्राउंड Water भी नहीं है अब, तो हम अब हम हमें अब ऐसे कृषि व्यवस्था की तरफ स्विच ओवर करना होगा जो Water इंटेंसिव नहीं हो, ऐसे ही ऐसे क्रॉप को चूज़ करना होगा जो Water रेजिलिएंट हो, जिसमें पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं हो। जैसा कि आप सब लोगों ने कहा कि पंजाब हरियाणा में पानी की कमी है, लेकिन पंजाब हरियाणा वेस्टर्न यूपी में चावल की, राइस पैडी की खेती हो रही है और ये Water इंटेंसिव क्रॉप्स हैं, शुगर केन है, राइस है, इसमें काफ़ी पानी की ज़रूरत होती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब हम उससे कैसे अलग हों, हमारे किसान भाई उससे कैसे पैडी और शुगर केन की खेती नहीं करके कैसे मिलेट की खेती करें, ज्वार बाजरा की खेती करें, तो इस तरफ उनका रुझान कैसे हो, इसमें सरकार की तरफ से एक इंटरवेंशन करने की ज़रूरत होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या उनको हम इंसेंटिवाइज करें ताकि वो पैडी और शुगर केन नहीं उपजा करके मिलेट उपजाएं। आपने देखा होगा कि पिछले दो साल से सरकार कंटिन्यूसली जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है मिलेट्स की, ज्वार बाजरा ये सब जो हैं, जो कोर्स ग्रेन है जिसमें कम पानी की ज़रूरत होती है, उसकी एमएसपी बढ़ा रही है, फिर भी किसान उसकी तरफ किसानों का रुझान नहीं हो रहा है।
हम्म।
तो इसमें देखना होगा सरकार को कि कैसे किसान उस क्रॉप पैटर्न की तरफ जाएं, वो चेंज हो पैटर्न।
हम्म।
और पानी, जैसा कि आप लोग सबने कहा कि agriculture more than 80% water agriculture में यूज़ हो रहा है, तो हम कैसे Water को इफिशिएंटली यूज़ करें, एफिशिएंटली यूज़ करें Agriculture में, वो भी एक संचय का तरीका है।
हम्म। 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 हम्म।
तो Water कॉन्जर्वेशन सिर्फ हम पॉन्ड बना करके या ग्राउंड Water रिचार्ज करके ही नहीं कर सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
Water यूज एफिशिएंसी भी एक कॉन्सेप्ट है जिसको हम Agriculture के थ्रू कर सकते हैं, बेटर Agriculture प्रैक्टिसेस के थ्रू कर सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और विकास जी और सिंह साहब बताएंगे कि हम उसको कैसे करें और सरकार किस तरह से इंसेंटिवाइज करे Farmer को ताकि वो लेस Water कंज्यूमिंग क्रॉप्स की तरफ जा सकें।
बिल्कुल, तो ये इससे जी बिल्कुल, किस तरह से, बिल्कुल, और यहाँ पर ना केवल फसलें बल्कि सिंचाई जब हमारे किसान करते हैं उसमें भी काफ़ी जो है वो पानी लगता है। तो क- कोई सिंचाई भी इस तरीके की कोई तकनीकें निकाली हैं सिंचाई के लिए जिससे कि उसके अंदर भी कम पानी लगे?
देखिए, परंपरागत ढंग से सतही सिंचाई का प्रावधान है जो किसान ज़्यादातर अभ्यास कर रहे हैं। इसमें मैं एक बात बताना चाहूँगा कि जो ये सिंचाई का पानी है, इरिगेशन Water है, ये इसको अब बहुत वर्ष हो गए, इसे अब पब्लिक गुड से हटकर इकोनॉमिक गुड में डिफाइन करने की ज़रूरत है। मैं इसको यूँ देखता हूँ कि कोई भी चीज़, मतलब ये जो कैनाल Water है या ट्यूबवेल का Water है, जिन क्षेत्रों के लिए हमारे विशेषज्ञों में डॉक्टर ए के सिंह साहब ने रेखांकित किया कि पंजाब, हरियाणा और वेस्टर्न यूपी में बहुत ज़्यादा ग्राउंड Water का एक्सट्रैक्शन हो रहा है, ये मुफ्त बिजली, मुफ्त पानी का जो कंसेप्ट है, अब जिस तरह का प्रोजेक्शन आ रहा है, जिस तरह की समस्याएं आ रही हैं, इसमें हमें थोड़ा बदलाव करने के बारे में सोचना पड़ेगा। क्योंकि मैं ऐसे मानता हूं कि कोई कमोडिटी जो फ्री है, न जिसका बड़े स्तर पर न कोई मापने की व्यवस्था है, न उसकी फेयर प्राइसिंग है, रीजनेबल प्राइसिंग नहीं है, तो उसके दक्षता, जलोपयोग दक्षता बनाना मुश्किल है। आप आजकल उदाहरण देख रहे हैं कि ट्रैफिक रूल में जब बदलाव नियम आए हैं तो ये चीज़ पंद्रह दिन में समझ में आने लगी कि लोग डिसिप्लिन से होने लगे हैं। तो ये एक पहली बात है। और अभी कुछ वर्ष, कुछ दिनों पहले, दो तीन चार वीक पहले एक लेख आया था, नीति आयोग के सीईओ ने लिखा था, उसमें उन्होंने ये बात कही है कि ऐसे संकेत अब उनको मिलने लगे हैं राष्ट्र स्तर पे कि किसान लोग अगर उन्हें ये सुनिश्चित कर दिया जाए कि उन्हें रिलायबल पानी मिलेगा किसी भी स्रोत से उनके खेत पर, तो शायद वो पे करने के लिए तैयार हैं। वजह यह है कि नीतिगत तौर से अगर देखें कि जल सेक्टर में अभी एक प्रोजेक्शन था कि भाई साढ़े तीन लाख करोड़ इन्वेस्ट किया जाएगा, इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर के लिए आठ लाख करोड़ का प्रोजेक्शन हो गया, जो पंद्रह बीस साल पहले कुछ साठ हजार करोड़ की बात हो रही थी। तो इन सब चीज़ों से अगले तीस पचास साल तक की बात हो रही है। मैं, मेरे कहने का मतलब, मैं एक उदाहरण और देखता हूं कि जैसे इस देश को स्वतंत्र करने के लिए एक्टिव डेढ़ सौ साल की स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई हुई है, जल के प्रबंधन के लिए, देश के लिए, अपने देश की सस्टेनेबिलिटी बनाने के लिए अब से तीस से पचास साल तक लोक जन सहभागिता से लड़ाई करने की जरूरत है। और जब ये हो जाएगा, यकीन मानिए कि थोड़ा सा भी प्राइस हो जाएगा तो किसानों को ये समझ में आ जाएगा कि अगर पंद्रह दिन का पौधा है तो कम पानी पिएगा और मेच्योर है तो ज़्यादा पानी पिएगा, उनके समझ में आएगा। और इससे जैसा डॉक्टर सिंह साहब ने कहा था कि वो लॉसेस जो बचेंगे, जो करीब चौंसठ परसेंट लॉस हो जा रहे हैं, साठ परसेंट लॉस हो जा रहे हैं, अलग अलग आंकड़े, तो ये जो बचेगा ये कहीं और के लिए काम आएगा। और हो सकता उतना नहीं, बिजनेस मॉडल से हम पानी में सरप्लस हो सकते हैं, शायद हम बॉटल Water अगर जरूरत पड़े तो हम कहीं एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं, क्योंकि इतना फ्रेश Water हमारे पास है।
हम्म, बिल्कुल। विकास जी, आप इसमें कुछ बिंदु जोड़ना चाहेंगे?
जी बिल्कुल, I think जो मान सिंह जी ने कहा और जो विश्वमोहन जी ने कहा उसमें दो तीन तथ्य और जोड़ूंगा। चौवन प्रतिशत कुएं हमारे अब बिल्कुल ज़मीनी स्तर से नीचे जा चुके हैं। जो पहले कभी चालीस फुट पे पानी मिलता था, आज की डेट में ढाई सौ फुट से नीचे पानी मिलता है। लगभग ऐसे आ, आ, 40% लोग होंगे 2030 तक, जो नीति आयोग की इन्होंने अभी बात की उसके हिसाब से कि हमें उन लोगों के पास पीने योग्य पानी नहीं होगा।
हम्म।
हम अगर इन चीज़ों को जोड़ करके नहीं देखेंगे तो कहीं ना कहीं हम लोग इस चीज़ से चूक कर जाएंगे। मैं एक और तथ्य को भी सामने लाना चाहता हूं जिसे हम कहते हैं virtual water footprint. Virtual water footprint क्या है? अगर हम किसी अप्रत्यक्ष रूप से किसी चीज़ को पैदा करने के लिए कितना पानी खर्चते हैं उसकी बात करते हैं। एक गेहूं, एक किलो गेहूं उपजाने के लिए लगभग लगभग 1600 लीटर पानी का प्रयोग किया जाता है। एक किलो पैडी या राइस जिसकी हम बात करते हैं उसको उपजाने के लिए लगभग ढाई हज़ार लीटर पानी का प्रयोग किया जाता है। एक ग्लास या एक कप चाय पीने के लिए 140 लीटर का प्रयोग किया जाता है। तो हमें सोचना होगा कहीं ना कहीं कि हम इस चीज़ को कैसे लिंक करके देखें कि कम खपत में ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्टिविटी लाई जा सके। ऐसी फसलों का और हम निदान ढूंढें जो कम पानी लेती हों लेकिन प्रोडक्टिविटी उतनी ही देती हों। एक तो होगा ये, और दूसरा हमें ये देखना पड़ेगा कि सामाजिक स्तर पे हम पानी को बांटते कैसे हैं।
हम्म।
पानी की उपलब्धता तो उतनी ही है। एक्वीफर की जो हम बात करते हैं या ज़मीनी पानी की बात करते हैं, जो अभी अनिल साहब ने कहा कि अगर ज़मीनी पानी का प्रयोग इतना बढ़ गया है कि उसकी मूल्य का किसी को अंदाज नहीं है, केवल ख़त्म होने के बाद ही पता चलता है, तो हम उसे किस तरीके से इस स्तर पे लेकर के आएँ कि लोगों को उसकी गुणवत्ता और उसकी ज़रूरत का एहसास होना शुरू हो। अगर हम ये देखें कि पानी को नीचे से जोड़ने के लिए, मैं एक बैंक बैलेंस के हिसाब से जोड़ के देखूं इसे अगर, तो ये एक वैसा बैंक बैलेंस है जिसे हम केवल निकाल रहे हैं, उसमें कुछ डाल नहीं रहे हैं, तो थोड़े दिनों बाद डिपॉजिट कुछ नहीं कर रहे हैं, तो थोड़े दिनों बाद ख़त्म हो जाएगा निश्चित है, और फिर उसके बाद हम लोग उसकी समस्या का समाधान ढूंढने लगेंगे तो मिलेगा नहीं।
जी। हम्म। डिपॉजिट नहीं कर रहे। हम्म।
तो मैं अभी अपनी बात इतने पे ही रखूँगा आगे।
हम्म, बिल्कुल। और बिल्कुल चर्चा को ज़रूर आगे बढ़ाएंगे, लेकिन फिलहाल कार्यक्रम में भी वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का। जल्द लौटेंगे वापस, आप कहीं मत जाइए, देखते रहिए Doordarshan Kisan.
हर गांव पर नजर, हर तकनीक पर पकड़, खबर मौसम की हो या हो हाट बाजार, दिखाएंगे देश की प्रमुख हलचल और खेती किसानी से जुड़ी हर बात। देखिए किसान समाचार रोजाना दोपहर एक बजकर तीस मिनट पर और शाम सात बजे।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं Doordarshan Kisan और अपने आज हम यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं वाद संवाद कार्यक्रम में जल प्रबंधन की। बार बार लगातार यही बात होती है कि अगर जल की कमी हो जाए तो हमारा आगे आने वाला कल जो है वो कैसा होगा। क्या पता आगे आने वाली पीढ़ी को जल मिले भी या ना मिले, तो उसके लिए हमें आज ही जो है उसके प्रबंधन करने होंगे। इन्हीं आ, कुछ विषयों पर आज हम यहाँ पर अपने वाद संवाद कार्यक्रम में चर्चा कर रहे हैं। हमारे साथ जो एक्सपर्ट पैनल है वो स्टूडियो में मौजूद है और आइए एक बार फिर से चर्चा को जो है वो आगे बढ़ाते हैं। मान सिंह जी, आपका रुख करना चाहूंगी।
कितने संस्थान ऐसे हैं जो कि जल प्रबंधन के लिए कार्य कर रहे हैं?
अगर इनको हम <laughs> बताना चाहें तो लगभग सौ के आसपास संस्थान देश में होंगे, अलग अलग मंत्रालयों और विभागों में मिलकर जो पानी के रूप में फॉर्मल औपचारिक रूप से काम कर रहे हैं। और उन लोगों के साथ तमाम ऐसी अन्य संस्थाएं हैं जो गैर सरकारी संस्थाएं हैं, तमाम वो मिलके जल पे फॉर्मल रूप से काम कर रहे हैं। और इन लोगों का अलग अलग जुरिस्डिक्शन है, अलग अलग कार्य क्षेत्र में काम कर रहे हैं। अगर एग्जाम्पल के लिए ले आईसीआर में कई संस्थान हैं जिसमें हमारा Water टेक्नोलॉजी सेंटर जो आईआरआई में है, यहाँ पे हम लोग माइक्रो इरिगेशन और प्रेशराइज्ड इरिगेशन पर बहुत सालों से काम कर रहे हैं।
जी।
और दूसरा एक बड़ा डायमेंशन जो अब आया है Jal Shakti या जल अभियान को लेकर कि इस देश में जितने भी वेस्ट Water हैं या म्यूनिसिपल Water हैं उनको हम कैसे रिक्लेम करके इरिगेशन लायक Water बना सकते हैं। जैसे बड़े बड़े महानगरों में उन इको फ्रेंडली या इन्वायरमेंट फ्रेंडली रूप से उन म्यूनिसिपल म्यूनिसिपल वेस्ट Water को रिक्लेम करके शहर के जितने भी ट्रीज़ हैं, लॉन्स हैं, हेजेस हैं, उनकी इरिगेशन में काम कर सकते हैं। इवन आप अगर देखें तो तमाम शहरों में आजकल घर में, हर घर में आरओ लग रहा है। और आरओ में आप जानते होंगे कि अगर 10 लीटर पानी आप उसमें प्रोसेस कर रहे हैं तो शायद ढाई लीटर आपको पानी मिलेगा और करीब साढ़े सात लीटर पानी वेस्ट जाता है। और तो इस तरह से वेस्ट Water अब उत्तरोत्तर बहुत बढ़ने लगे हैं।
जी।
तो उन वेस्ट Water को हमें वेस्ट Water न समझ करके Water वेस्ट समझ करके उसे रिक्लेम करके इस डायमेंशन को ऐड करने की ज़रूरत है।
वर्षा जल संरक्षण की अगर यहाँ पर बात करें तो डॉक्टर सिंह आपसे यहाँ पर जानना चाहेंगे किस तरीके के जो उपाय हैं वो कर सकते हैं वर्षा जल संरक्षण अगर किया जा सके तो।
देखिए, जो मैं इसको जोड़ना चाहूँगा, मोहन साहब ने बोला था कि ग्लोबल वार्मिंग की बात हुई थी, तो ग्लोबल वार्मिंग का जहाँ तक तो भारतवर्ष में ये कहा जाता है कि वर्षा कम नहीं होगी, हो सकता बढ़े।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो मुख्य बात यह है कि जो बरसात वाले दिन, वर्षा वाले दिन कम हो जाएंगे, उसका सीधा मतलब है कि इंटेंसिटी बढ़ेगी।
हम्म।
तो इंटेंसिटी बढ़ने का मतलब है कि आपके बारिश के दिन कम होंगे, ज़्यादा बारिश होगी, दिन कम होंगे, और दो बारिश के उसके बीच में ड्राउट, ड्राई स्पेल होगा। तो इसका सीधा सा मतलब यह है कि जब तक आप उसको संरक्षण नहीं करेंगे तो आपकी समस्याएं बढ़ती जाएंगी। तो सबसे पहले तो यही है कि शुरू में डॉक्टर मान सिंह ने बोला था कि हमारे को स्टोरेज, तो रेन Water हार्वेस्टिंग हम लोग कहते हैं, उसके कई तरीके हैं। एक तो हमारा है कि खेत के अंदर ही रोकी जाए, इसे कहते हैं खेत का जल खेत में, उसकी अलग तकनीक है।
जहाँ बंड बना के किया, उसको लेवल किया, उसमें जितना हो सका जल जाएगा। उसके बाद क्या है, कंटूर बंडिंग, बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो अगर आपका हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स हैं, ऑर्चर्ड क्रॉप्स हैं, उसके लिए अलग है, क्रॉप्स हैं तो कंटूर Farming है, जो सब बहुत से हैं। दूसरा उसके साथ ये है कि जो हार्वेस्ट करेंगे तो उसके लिए हमारे पास दो तरीके होते हैं। एक तो है कि कम्युनिटी लेवल पे हो, कि जैसे तालाब की बात करी जाती है ना, ये तालाब होते हैं साउथ में, टैंक बेस्ड इरिगेशन बहुत होता है, तो उसके लिए हमारा ये भी है कि किसान 10 या 10% अपनी ज़मीन में रेन Water हार्वेस्ट करके और उसको फिर बाद में इस्तेमाल कर सकता है।
हम्म। जी। हम्म।
उसके बाद आपके थोड़े जैसे तालाब वाला की हमने बात की, उसके बाद जो हमारे बड़े रिजर्वायर्स हैं वो भी वर्षा से ही भरते हैं, तो उनका कैचमेंट एरिया का ट्रीटमेंट बहुत ज़रूरी है। जिसकी अब बात होती है ना कि आजकल बाढ़ बहुत आती है, मिट्टी साथ में आती है, तो उनका कैचमेंट ट्रीटमेंट अफॉरेस्टेशन बोलते हैं, वो बहुत आवश्यक है। तो इन सब से जो है, तो अब बात ये होती है कि इसका इस्तेमाल कैसे किया जाए। तो जो बात डॉक्टर मान सिंह ने की है, जिससे संस्थान है, आप तकनीक बताते हैं आपको कि जल का सही प्रयोग करना बहुत आवश्यक है।
जी। हम्म।
मैं दक्षता की बात की थी, तो चाहे वो वर्षा वाला पानी हो चाहे हमारा सतही हो, तो उसमें ऑलरेडी हमारे पास बहुत सी तकनीक हैं। जैसे प्रेशराइज इरिगेशन की बात की है, तो यह है कि अगर आपके पास एक तालाब है या एक छोटा सा कुआं भी है या कोई भी जो स्रोत है, उसको आप, क्योंकि हम जब पानी देते हैं तो पंप है हमारे पास, उस पंप को आप स्प्रिंकलर से और ड्रिप से कनेक्ट कर सकते हैं, उसमें मतलब आपको अलग से नहीं खर्च करना पड़ेगा।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल।
और अब तो मतलब यह कितना अनुसंधान हो चुका है कि आप जैसे आपने कहा था गन्ने के लिए कि वो भी ड्रिप से हो सकता है, और लोग धान को भी कोशिश कर रहे हैं कि ड्रिप की सिंचाई से करें, तो मतलब उससे है कि पानी की बचत बहुत हो जाएगी।
बिल्कुल। हम्म।
तो यह है कि जितना भी आप संरक्षण पानी करेंगे उतना बाद में काम आएगा। शहरों के लिए आपने ड्रिंकिंग Water की बात की, अब आजकल बहुत से शहरों में rain water roof top harvesting पर बहुत ज़ोर दिया जा रहा है, तो उससे क्या है कि ये भी कहा जाता है।
जी, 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 बिल्कुल।
दूसरा इसका एक छोटा स्केल यह है कि रेन Water हार्वेस्टिंग का आप कर रहे हैं, उस पानी को लॉन में करिए, कार को धोने में करिए। दूसरा उसका ये आशा है कि आजकल कई जगह शहरों में पानी की सप्लाई में दो सिस्टम्स हो गए हैं कि जो आपके फ्लश वगैरह के लिए उसके ये वेस्ट Water ट्रीटेड सिर्फ सप्लाई होती है, और आपका जो किचन के लिए पीने के लिए उसके, तो ये सिस्टम हमारा जो है जिसमें वेस्ट Water हम कर सकते हैं।
हम्म। जी। जी। हम्म।
इसके साथ जुड़ा ये है कि 2050 में हम लोग जो बात करते हैं एक सौ अड़सठ करोड़ हमारी पॉपुलेशन होगी, विश्व में सबसे ज़्यादा होगा, और करीब 55% हमारे लोग जो हैं शहर में होंगे।
हम्म। हम्म।
तो जो वेस्ट Water की बात करें तो इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि एक पॉलिसी होनी चाहिए कि जो वेस्ट Water है वो सिंचाई के लिए एक स्रोत माना जाए,
हाँ।
जी।
जैसे हम लोग ग्राउंड Water मानते हैं, सरफेस Water, और उसके लिए प्लान किया जाए, क्योंकि इतना वेस्ट Water आने वाला है आगे, मतलब जैसे आप देख रहे हैं, तो उसको और सिंचाई के लिए उसको उपलब्ध करना सस्ता पड़ता है ट्रीटमेंट करके कि ड्रिंकिंग Water से, तो सिंचाई के लिए इस्तेमाल कर, उसमें बहुत सारे तत्व भी होते हैं, तो किसानों की खर्चा बचता है।
जी। हम्म। बिल्कुल। हाँ। हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल।
तो ये सब चीज़ें जब तक एक पॉलिसी में नहीं आएंगी तब तक जो है हम जल प्रबंधन कर रहे हैं।
बिल्कुल। अ, विश्व मोहन जी, अ, अखबारों के ज़रिए किस तरह की जो रिपोर्ट्स हैं वो लोगों तक पहुंचाई जाती हैं? अगर गिरते भूजल स्तर की अगर हम बात करें तो लोग कितना इससे जुड़ते हैं और कितना उस चीज़ को जो है वो समझ पाते हैं? क्योंकि कई बार हम इन विषयों पर लगातार जो है वो बात करते ही रहते हैं, तो अखबार किस तरीके से इसके अंदर लोगों में जागरूकता जो है वो फैला रहे हैं?
देखिए, मीडिया सिर्फ अखबार नहीं, अखबार और
हम्म, सॉरी।
जी, जी।
टेलीविज़न दोनों, मीडिया का रोल अवेयरनेस के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट रोल है।
हम्म। हम्म।
लोगों को अवेयर करती है, जागरूक करती है कि कहाँ पे समस्या है, क्या उनको करना चाहिए, क्या डूज हैं, को क्या डोंट्स हैं, इन सब चीज़ों को मीडिया बताती है।
जी।
अ, मैं यहाँ पे एक बात विकास जी से पूछना चाहूँगा। अभी जो लोग सरकारी संस्थान में काम कर चुके हैं, डॉक्टर मान सिंह, डॉक्टर ए के सिंह, इन लोगों ने तो अपनी बात बताई, इन्होंने काफ़ी ग्राउंड पे काम किया है। विकास जी से मैं पूछना चाहूँगा, जैसा मान सिंह ने कहा कि आ, आ, हर घर को जल की पॉलिसी है, हर खेत को पानी की ज़रूरत है, इसकी एक पॉलिसी है, लेकिन पर ड्रॉप मोर क्रॉप भी उसमें है, वो Water यूज एफिशिएंसी की बात होती है।
हम्म हम्म ठीक है, बराबर।
हम लोग सब इस बात को मानते हैं कि Agriculture में Water यूज एफिशिएंसी बहुत ज़रूरी है। आपके हिसाब से विकास जी, कैसे इसको हासिल किया जा सकता है, इस लक्ष्य की तरफ कैसे बढ़ा जा सकता है? क्या आप समझते हैं सरकार Farmer को इंसेंटिवाइज करे, कहीं पे डिसइंसेंटिवाइज करने की ज़रूरत है? किस तरह से Farmer ऐसे प्रैक्टिसेस को अपनाए जिससे कि वो लेस Water गजलिंग क्रॉप की तरफ जा सके, उसको नुकसान भी नहीं हो और वो Water यूज एफिशिएंसी की तरफ भी जा सके?
हम्म।
आपका अनुभव क्या कहता है और आप क्या सलाह देना चाहेंगे हमारे पॉलिसी मेकर्स को?
बिल्कुल।
विश्वमोहन जी धन्यवाद। दो तीन चीज़ें इसमें हमें देखनी रहेंगी। एक तो जो अलग अलग तरह के क्रॉपिंग पैटर्न्स हैं उसमें सरकार तो अपना रोल जो प्ले करती है उन्हें करना चाहिए।
हम्म।
उसके अलावा जो अपनी ज़िम्मेदारी है आपस में उनको ये मानना चाहिए कि जैसे हम पहले कुछ समय बात किया करते थे कि हमारे पुराने बुज़ुर्ग या पुरखे थे जिनको इस बात की समझ थी कि यहाँ पर किस तरह की चीज़ें या किस तरह की फसलें अच्छे से पैदा हो सकती हैं या किस तरीके का काम ज़्यादा बेहतरीन तरीके से किया जा सकता है, या इन सो सो टू से कि कौन सी Water रेजिस्टेंट फसलें ज़्यादा हैं।
हम्म।
तो वो अगर हम वापस अपनी पुरानी चीज़ों को लेकर के आएँ, उस पुरानी पद्धतियों को अपनाना शुरू करें, उन लोगों को सम्मान देना शुरू करें जिनको हमने दरकिनार कर दिया है, तो वो चीज़ें अपने आप से एक रोल प्ले करना शुरू कर देंगी।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि जो पुरानी नो how है और जो अब की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, अगर इन दोनों को हम मिश्रण करके देखें तो वो एक अलग से रोल प्ले करना शुरू करेंगी। एक और इससे जुड़ा हुआ तथ्य है जो ये दर्शाता है कि अगर हम इन फसलों को ध्यान देना बंद कर दें जो Water गजलिंग क्रॉप्स हैं, जैसे कि अभी हमने बात की पैडी या शुगर केन है,
शुगर केन जी।
हम्म।
जो पिछले लगभग दो दशकों में यहाँ पर बहुत तेज़ी से बढ़ी हैं, जहाँ पर पहले कभी देखने में नहीं आई है। उसमें न केवल सरकार का रोल मैं उम्मीद करता हूँ, मैं ये उम्मीद भी करता हूँ कि प्राइवेट सेक्टर भी क्या रोल प्ले करे, because fertilising fertiliser companies या फिर यूरिया कंपनीज और पेस्टिसाइड कंपनीज, उन लोगों ने भी काफ़ी बढ़ावा दिया है इस बात को कि आप ये करें तो आपका इकोनॉमिक लेवल बढ़ेगा, पर उन्होंने सस्टेनेबिलिटी की बात कभी नहीं की। अगर हम सस्टेनेबिलिटी की बात करें तो एक समय तक तो ये उनको इकोनॉमिक लेवल उठाएगी उनका, लेकिन जैसे ही समय बीतेगा तो वो स्तर जब सस्टेन नहीं कर पाएगा तो उनके पास अल्टरनेटिव मैकेनिज्म्स नहीं रहेंगे, तो हमें वो मिलकर के ढूंढने चाहिए।
जी। बिल्कुल। अ, मान सिंह जी, किस तरीके की कौन-कौन सी ऐसी फसलें हैं या कहें कौन-कौन सी ऐसी फसलों की किस्में हैं जो कि कम पानी अ, का जिनमें इस्तेमाल किया जा सकता है?
आपके इस स्पेसिफिक सवाल को आंसर करने से पहले कुछ चीज़ और मैं बोलना चाहूँगा।
हम्म। बिल्कुल।
जैसे कटारिया साहब ने ये बात कही और आपने सवाल पूछा फसलों के बारे में चेंज करने के बारे में कि Water गजलिंग क्रॉप से कम पानी लेने वाली क्रॉप की तरफ जाएं।
हम्म।
अगर हम एम्पैथिक थिंकिंग का सहारा लें तो कृषक के पास विकल्प क्या है, ये, ये भी देखना जरूरी होगा, क्योंकि अभी तक बहुत दिन से हम ये बात कहते आ रहे हैं लेकिन वो मान नहीं रहे हैं, क्योंकि उनके पास या तो उनको उतनी प्राइस और मुनाफा मिलने का कोई विकल्प सामने कारगर दिखे तो वो जा सकते हैं। पहली एक बात ये हुई। दूसरी बात जो आपने शुरू में बताई थी, मैं फिर से रेखांकित करना चाहूँगा कि सिर्फ और सिर्फ बासमती राइस के एक्सपोर्ट करने से 10 ट्रिलियन लीटर वर्चुअल Water हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
जी, बहुत बड़ी बात।
हम्म।
एक तो वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं, दूसरा जो वो पानी हम लगा रहे हैं अपने देश में, जो वो इवापोरेट होके जा रहा है, ये हम श्योर नहीं है कि वो हमारी ज्योग्राफिकल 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 बाउंड्री में ही बरसात होगी, वो पड़ोस में बरसात हो सकती है।
हाँ।
तो जब इसके लॉस हो रहे हैं तो जब तक कोई इफेक्ट, देखिए Farmer भी अपने फ्रीडम पे है, जैसे हम अपनी इनकम बढ़ा सकते हैं, तो हमें कुछ ये कारगर डिमॉन्स्ट्रेट करके देना होगा, तभी शायद वो बदल पाएगा।
हम्म।
अदरवाइज हम लोग कुछ वर्ष और गुजार देंगे ये बात कहने में।
हम्म।
मेरा ये कहना है।
अ, मैं एक इंटरवीन करना चाहूँगा।
जरूर जरूर,
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
अभी अभी रिसेंटली हरियाणा गवर्नमेंट ने Farmer को इंसेंटिव्स देना शुरू किया है कि
हम्म।
जी हाँ, जी हाँ,
यदि आप पैडी के बदले यदि
बिल्कुल।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ,
मक्के की तरफ जाएंगे तो आपको एक सर्टेन
जी
मिनिमम अमाउंट।
अमाउंट दिया जाएगा।
जी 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 जी,
एक हरियाणा में किया गया, महाराष्ट्र में ये किया गया है कि यदि sugar cane farmer micro irrigation की तरफ स्विच ओवर करता है, उसके लिए उन्होंने एक मैंडेटरी रूल भी बनाने की पहल की है और ऐसा कहा भी है कि आप माइक्रो इरिगेशन से ही शुगर केन करें।
हाँ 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 हाँ, जी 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 जी,
जहाँ तक फसलों के बारे में आपने कहा था, सरकार भी ये मान के चलती है कि जितने भी हमारे मिलेट्स हैं, ज्वार, बाजरा, जिसको कि सरकार ने न्यूट्री सीरियल्स कहा है, कहा
जी।
हाँ
है कि ये काफ़ी न्यूट्रिशियस हैं,
हाँ।
हाँ,
कम पानी की ज़रूरत होती है, और सरकार ने एमएसपी भी बढ़ाया है, फिर भी Farmer उसकी तरफ नहीं उनका रुझान है।
बढ़ाया।
हम्म।
तो इसका क्या कारण आप समझते हैं और कितने इंसेंटिव, क्या किस तरह से इंसेंटिवाइज करना होगा
बिल्कुल, बिल्कुल।
जी जी जी
और कैसे अवेयर करना होगा, ये
बिल्कुल।
जी जी जी
इसके बारे में
बिल्कुल, क्योंकि कई
जी जी जी।
क्या सोचते हैं?
हमारे किसान हैं जिनका ये प्रश्न रहता है कि हम भी ऐसी जो किस्में हैं वो लेना चाहते हैं, लेकिन हमें कहीं से उपलब्ध नहीं हो पाती है, क्योंकि हम भी गांव-गांव जाते हैं तो कई किसान ऐसे जिनके सवाल उठ खड़े होते हैं इस तरीके के।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 जी। बहुत अच्छा बात आपने कही। इसमें क्या है कि ये अभी शुरुआत हुई है। कोई भी चीज़ इतने बड़े देश में शुरुआत हुई है कि भाई हरियाणा ने शुरू किया है, हम उसको अच्छी न्यूट्रिटिव डाइट की बात हम उसको टैग कर रहे हैं जो पहले पचास साल पहले उसको बहुत लेते थे। इनके दाम अभी उतने नहीं हैं, लेकिन अगर ये इस तरह की चीज़ें बढ़ती जाएंगी और क्रॉप इंश्योरेंस रोल प्ले करेगा, जैसे सपोज करिए अगर किसानों ने बात मान करके राइस से हट के चले गए, इसमें इसमें अगर इरिगेशन की व्यवस्था नहीं है और ड्राउट ड्राई स्पेल आ गया तो टोटल डिजास्टर हो सकता है।
जी।
तो या तो क्रॉप इंश्योरेंस से उनको मुहैया कराया जाए, क्योंकि रेनफॉल की एक प्रोबेबिलिटी है।
हम्म।
जैसे मैं अगर आपको लूँ, आप आप ही लें कि किसानों के लिए क्या है, अगर ड्राउट स्पेल आया तो ड्राउट है, और बारिश लंबी नहीं हुई तो अकाल है, और अगर ज़्यादा, जैसे डॉक्टर साहब अभी एक्सप्लेन कर रहे थे कि नंबर ऑफ रेनी डेज घट जाएंगे और इंटेंसिटी बढ़ जाएगी, तो सडनली फ्लड हो गया, रेडीमेड फसल खत्म हो गई।
हम्म। हम्म।
तो कुल मिला के पानी को रेगुलेट करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर, मैं तो कहता हूं इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर, वो मदद करेगा, क्योंकि किसानों के लिए वर्थ क्या है, उसकी ज़मीन।
हम्म।
जहां इरिगेशन की सुविधा है वहां ज़मीन की कीमत स्काई हाई है, और जहां इरिगेशन की नहीं है वहां की ज़मीन की वैल्यू बहुत कम है, तो उसकी इकोनॉमी है।
हम्म।
बिल्कुल
तो ये जो चीज़ है इकोनॉमिक टर्म से जब इंटीग्रेट करेंगे और चीज़ों को, तो ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स है, लेकिन पूरी उम्मीद है कि जो ये इनिशिएटिव चाहे हरियाणा सरकार ने ली या एमएसपी बढ़ा रहे हैं कोर्स ग्रेन के, ऐसे और मोमेंटम गेन करेंगे तो ये टाइम लगेगा, क्योंकि जिस चीज़ को इतना साल बनने में लगा है तो कुछ समय लगेगा इसे अनडू होने
जी।
बदलने में
में। ये नॉर्मल कोर्स है।
बिल्कुल। बिल्कुल। विकास जी, आप कुछ जोड़ना चाहेंगे इसके अंदर?
मतलब डॉक्टर साहब कुछ जोड़ना चाहते हैं साहब?
जी।
आप, आप बोलिए।
नहीं नहीं, बिल्कुल आप बताएं।
नहीं, मैं ये कह रहा था कि जो बात हो रही है, ये जो इन्होंने कहा कई सालों से, मतलब दशकों से पंजाब हरियाणा वाले कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह धान की जगह कोई और फसल ले, लेकिन एमएसपी भी बढ़ाई गई है, लेकिन जो किसान का अपना अनुभव है उसकी वजह से वो नहीं हट रहा है।
हम्म।
और पहले तो शायद आप लोगों को मालूम होगा कि दो धान की फसल लेता था समर में भी, फिर उन्होंने वो एक एक्ट बनाया, लीगल एक्ट, कि इससे पहले ट्रांसप्लांट नहीं कर सकते क्योंकि भू भूजल बहुत तेज़ी से नीचे जा रहा था,
हम्म। हाँ। जी, जी।
जी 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 बस।
तो वो इसलिए वो एक लॉ आया है, तो
हाँ।
हम्म।
उसकी वजह से वो रुका है। तो एमएसपी का ये है, देखिए एमएसपी अगर सरकार गारंटी करे कि ये फसल की एमएसपी हम आपको देंगे, तब किसान बदलेगा।
देंगे। किसान के रुझान, उसके रुझान है।
हो क्या रहा है कि धान और गेहूं दोनों सरकार लेती है, एमएसपी पे लेती है, जितना भी वो मंडी मंडी में ले जाएंगे वो लिया जाएगा। बाकी फसलों के साथ ये नहीं होता है। हरियाणा पंजाब में ये होता है। कई ऐसे भी राज्य हैं जहाँ पे धान का एमएसपी होता है लेकिन उससे कम दाम में बेचना पड़ता है।
बिल्कुल।
तो इसीलिए किसान थोड़ा रिस्क नहीं लेना चाहता।
बिल्कुल।
उसे मालूम है कि जितनी भी मैं धान पैदा करूँगा, जितना भी, मैं मध्य प्रदेश का उदाहरण देता हूँ आपको, जहाँ पे पहले शायद गेहूँ और धान इतना नहीं होता था, लेकिन सरकार ने उस पर एमएसपी दी प्लस बोनस दिया, तो
हम्म।
बढ़ गए ना
अपने आप एरिया गेहूँ और धान में बढ़ गया।
हम्म।
तो अब ये सब चीज़ें मार्केट से लिंक्ड हैं। तो अगर Farmer को आप उसे ये गारंटी हो कि जो भी पैदावार करे, जो आपने एमएसपी डिक्लेयर करी है वो खरीद लेगा, तो किसान ज़रूर करेगा।
हम्म। हम्म।
अब जैसे बताया कि हरियाणा में दे रहे हैं वो, अब देखते हैं उसका इम्पैक्ट कितना है, क्योंकि अनाउंसमेंट तो बहुत हुए, जैसे एमएसपी का
जी,
हम्म।
मैंने बताया, लेकिन जब किसान मार्केट में जाता है तो उसे वो दाम नहीं मिलता।
हम्म।
तो ये बहुत आवश्यक है।
हम्म, बिल्कुल।
हमारी इवन धान में भी हम लोगों ने मतलब इंस्टीट्यूट्स ने ऐसी प्रजाति बनाई है कि जिनको हफ्ता या दस दिन पहले पक जाती हैं, उतना ही है, तो वो जो दस दिन का पानी है वो बच जाता है, तो कर रहे हैं।
बच जाता है, बिल्कुल।
बाकी फसलों में सभी में है, गेहूं में भी है, सभी में कर रहे हैं। कोशिश की जा रही है कि ऐसी फसलें विकसित की जाए जिनकी पानी के कम हो।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अभी भी मैं कहूँगा कि प्रबंधन में हम इतना जोर नहीं दे रहे जो हमें देना चाहिए, और प्रबंधन में स्कोप बहुत है।
हाँ, देना चाहिए, बिल्कुल। जी जी, क्या जोड़ेंगे आप?
जी, इस
अच्छा, आ, नहीं, विकास जी जो अपनी बात कहेंगे, आ, मैं जानना चाहूँगा Water प्राइसिंग के बारे में इनका क्या व्यू है और प्राइवेट सेक्टर का क्या रोल हो सकता है इस पूरे सेक्टर में, कंजर्वेशन में, Water डिस्ट्रीब्यूशन में, वेस्ट Water ट्रीटमेंट में and the distribution of waste water.
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल।
इसमें प्राइवेट सेक्टर का क्या रोल हो सकता है और Water प्राइसिंग के बारे में आपका क्या विचार है?
इसमें देखिए, आपने एक तो मेरे मन की बात छीन ली, मैं यही बोलने वाला था अभी। एक तो स्पेशली मैं इसी में एक कदम पहले ऐड कर दूं जो इन्होंने पहला वाला सवाल पूछा था और उसके ऊपर बात भी की। हमें एक पिलर को भूल जाते हैं, हम सरकार से उम्मीद करते हैं, हम आ, बाकी कम्युनिटी से भी उम्मीद करते हैं, बट एक बड़े पिलर को हम भूल जाते हैं जब हम बोलते हैं प्राइवेट सेक्टर, जो आपने बीच में मुद्दा उठाया अभी। जो लोग सप्लायर हैं खेती से रिलेटेड, उनका कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत अवेयरनेस फैलाना बहुत ज़रूरी है। आप लोगों ने बात की कि किस तरीके से सॉल्यूशंस अवेलेबल हैं लेकिन लोग अडॉप्ट नहीं करना चाहते हैं।
जी। हाँ।
गवर्नमेंट एमएसपी देना चाहती है लेकिन लोग फिर भी उस तरफ मूव नहीं करना चाहते। तो अगर हम उस पर्टिकुलर एंगल को देखें कि उनकी तरफ से, मान लीजिए सिगरेट मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज हैं जो बोलती हैं सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, भाई अगर तो उस तरीके से फर्टिलाइज़र कंपनीज क्यों नहीं बोल सकती हैं कि ये वाला पैटर्न चेंज करें तो आप इससे बेहतर
बिल्कुल। हाँ।
प्रोडक्ट ले सकते हो जी।
प्रोडक्टिविटी पा सकते हैं।
बिल्कुल।
इसी तरीके से हम अगर इसको एक कड़ी और जोड़ दें, आपने कहा वेस्ट वाटर मैनेजमेंट, because वो भी काफ़ी बड़ा इसका रोल प्ले करता है। बहुत सारा पानी ऐसा है, बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ हैं जो हमारे कृषि के क्षेत्रों के साथ जुड़ी हुई है, उन्हीं के आसपास सप्लायर जोन्स हैं। शुगर केन फॉर एग्जांपल काफ़ी ज़्यादा वेस्ट वाटर प्रोड्यूस करती है। अगर हम उस चीज़ को ये साथ में जोड़ दें कि वेस्ट वाटर कंजम्पशन उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री को अपने यहीं पर ही कंप्लीट करनी पड़ेगी, they cannot discharge water outside, पानी का उपयोग वहीं उन्हीं को अंदर ही करना पड़ेगा, तो वो उससे बदलाव आना शुरू हो जाएगा जो वेस्ट वाटर के उसके ऊपर है। रही सवाल Water प्राइसिंग की, I think हमने सब सबने शुरुआत में यही बात की थी, जो बेमोल है या जिस उसको हम वेस्ट करने में दो मिनट नहीं लगाते। हम सब सोचते हैं कि ये तो मुहैया है, जिस दिन ये मिलना बंद हो जाएगा उस दिन वो जो <laughs> बेमोल है वो अनमोल बन जाएगा।
जी।
उस अनमोल की वर्थ क्या है, प्राइस क्या है, हमें ये देखना पड़ेगा। We have to be, जैसे मैं बोलना चाहूँगा कि हमें सेंसिटिव प्राइसिंग करनी पड़ेगी। हर किसी की अफोर्डेबिलिटी बराबर नहीं है। मैं हमारे ही कार्यक्षेत्र से कुछ संबंधित बताना चाहूँगा आपको कि हमारे कुछ प्रोजेक्ट्स में इस तरह की स्टडी करने के बाद पाया गया कि जो सरकारी पानी है जो हम लोगों को फ्री में मिलता है, उनको उसके ऊपर काफ़ी खर्चा करना पड़ता है उसको हमारे घर तक पहुंचाने के लिए।
हम्म।
तो उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा? पैसा तो वो टैक्स पेयर का ही है। इसी तरीके से अगर हम ये देखें कि जो गरीब आदमी है उसको अपनी आमदनी का लगभग 30 से 40 प्रतिशत पैसा केवल पानी के पीने के पीने के पानी के लिए खर्च करना पड़ता है, जो कि एक अच्छे संभ्रांत परिवार के आदमी को मे बी एक दो या तीन परसेंट के उस पर मिल जाता है।
हम्म।
तो ये बहुत बड़ा एक डिफरेंस है, एक गरीबी का बहुत बड़ा कारण भी है ये।
बिल्कुल। जी।
तो हमें अगर ये देखें तो हमें प्राइसिंग ज़रूर करनी चाहिए, लेकिन सेंसिटिव प्राइसिंग कि गरीब को उसकी मार नहीं पड़े और जो आदमी फ्री ले रहे हैं, जो संभ्रांत परिवारों से है, उनको उसकी कॉस्टिंग का मूल्य पता चल जाए।
जुडिशियस।
बिल्कुल।
मैं अपनी बात ख़त्म करूंगा एक एक उदाहरण देते हुए।
जी।
हम बोलते हैं इलेक्ट्रिसिटी के बारे में भारत में पहले काफ़ी बड़ी बात की गई थी, जिसे कहा गया electricity saved is electricity produced और energy saved is energy produced.
हम्म।
तो ऐसे ही अब हमें पानी के बारे में भी कहना पड़ेगा कि जो पानी बचाया है वो पानी हमने पैदा किया है, क्योंकि असल में तो हम पानी पैदा नहीं कर सकते, जितना है उतना ही है। पूरे विश्व में केवल दो प्रतिशत पानी पीने योग्य है और उसमें से केवल उस दो प्रतिशत को अगर मैं सौ प्रतिशत मान लूँ तो उसका केवल चार प्रतिशत भारत में है।
बिल्कुल।
और उस चार प्रतिशत में भारत की आबादी जो लगभग बीस प्रतिशत आबादी है पूरे विश्व की, उस चार प्रतिशत से हम उसकी आपूर्ति करते हैं। और अभी मान सिंह जी ने एक बात कही थी कि भारत लगभग दस प्रतिशत पानी एक्सपोर्ट भी करता है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एक्सपोर्ट को मिला लूँ मैं अगर Water फुटप्रिंट को ऐड कर दें उसमें, तो हमें काफ़ी स्तर पे सोचना पड़ेगा।
हम्म।
प्राइसिंग लगाएंगे तभी ही इसका मूल्य पता चलेगा।
बिल्कुल, कुछ और मुख्य प्रश्न हैं उनको ज़रूर हम अभी कार्यक्रम में आगे शामिल करेंगे, लेकिन फिलहाल वक्त हो चला है एक और छोटे से ब्रेक का। जल्द लौटेंगे वापस, आप देखते रहिए Doordarshan के साथ।
हम आ रहे हैं आपके गांव।
घूमते फिरते का कारवां पहुंच चुका है मथुरा में।
हम आ पहुंचे हैं कांगड़ा जिले में।
सामान्य ज्ञान के पूछेंगे सवाल।
वार्षिक पुष्कर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? इनमें से क्या जैविक रूप से नष्ट नहीं होता है? इसके लिए इनके पास चार ऑप्शंस हैं।
देखें घूमते फिरते रविवार सुबह सात बजकर तीस मिनट पर। ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आप देख रहे हैं Doordarshan Kisan और अपने आज के वाद संवाद कार्यक्रम में हम बात कर रहे हैं जल प्रबंधन की। और आइए कार्यक्रम को बढ़ाते हैं आगे और एक बार फिर से जो है वो चर्चा पर जो है वो थोड़ी सी नज़र डालते हैं। मान सिंह जी, जब कुछ लोग आपस में बैठ के बात करते हैं या फिर टीवी पे अलग-अलग कार्यक्रम देखते हैं तो बोलते हैं कि हर जगह तो इतना जल है, कहाँ जल की कमी हो रही है? जगह-जगह आप जाइए देखिए, समुद्र है, नदियां हैं, सब में जल ही जल है, कहाँ जल की कमी है? तो इस पर क्या विचार रखेंगे आप? क्या ये जो जल हमें दिख रहा है, क्या ये पीने योग्य है, इस्तेमाल करने योग्य है, कृषि के योग्य है या नहीं? ये एक बहुत ही अहम सवाल है और जो मुझे लगता है कि शायद हर जनमानस के जहन में आता होगा।
बिल्कुल सही प्रश्न है आपका। अब से लगभग 50 वर्ष पहले यही धरती थी, यही पानी था। जब पोल्यूशन का लोड नहीं था तो आप समझें कि झरने का बहता हुआ पानी हर तरह से इस्तेमाल होता था इस देश में, उस समय की जो जनसंख्या थी। तो हमने जो लोडिंग की है उससे सब डिस्टर्ब हो गया है। अब हर पानी को आप नहीं पी सकते हैं, बीमार पड़ सकते हैं। ये तो पहला प्रश्न रहा आपका। जहाँ तक आपने कहा कि आम जनमानस में ये चर्चा होती कि भाई पानी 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 है, जब वो जून जुलाई अगस्त सितंबर के महीने में इस नज़रिए को देखेंगे तो भयंकर पानी सब जगह है। लेकिन जैसे ही आप फरवरी उपरांत पहुंचेंगे, कई राज्यों में फरवरी में ही मुश्किल हो जाता है और मई जून आते आते फिर हाहाकार मच जाता है, ये भी जनमानस देखता होगा। तो एक उदाहरण मैं दूं आपको, जैसे ईस्टर्न इंडिया में जो हमारे पास पानी सरफेस का एक्सेस उपलब्ध रहता है, जो समुद्र में जाता है डिफरेंट नदियों के चैनल से, उसकी जो क्षमता है उसका मात्र हम 8 से 12 फीसदी ही स्टोर कर पा रहे हैं इतने सालों से।
जी। हम्म।
तो इसका मतलब स्टोरेज के लिए जो इन्वेस्टमेंट चाहिए हमारे पास उतना पैसा नहीं है। मैं ये लिंक करूंगा जब मोहन साहब ने बात किया था और कटारिया साहब बात कर रहे थे कि भाई प्राइवेट सेक्टर का रोल क्या होगा। अगर जो बॉटल्ड Water है, मेरे ख्याल से अब 25 साल 30 साल का तो इतिहास देश में हो गया होगा, 30 रफली, मैं कम से कम अगर 30-35 बिसलेरी आई होगी, तो ये प्राइवेट ही कर रहे हैं।
हम्म। जी।
मेरा बड़ा मुद्दा यह है कि जब हमें साढ़े तीन लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट करना है तो ये करेगा कौन, ये पैसा आएगा कहां से?
हम्म। जी।
तो जब तक इनपुट आउटपुट का सीन नहीं दिखता है कोई इन्वेस्टमेंट करना नहीं चाहता है।
बिल्कुल।
आप समझ रहे हैं, क्योंकि ये तो सबको पता है, हम सारे एक्सपर्ट भी बात कर रहे हैं कि बहुत भारी इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि हमें क्लाइमेट चेंज से भी लड़ना होगा।
हाँ। हम्म। जी।
क्लाइमेट चेंज पहले 50-60 दिन की रेनी डेज अगर किसी एरिया में होती थी, अब वो 20 दिन की 25 दिन की हो जाएगी, और इतनी ज़्यादा बरसेगी, बाद में नहीं बरसेगा तो उस पानी को हमें जोड़ने का व्यवस्था रखना पड़ेगा।
बिल्कुल। हम्म।
उसको करने में ऐसा हो सकता है कि किसी साल हमारे रिजर्वायर कहीं के खाली रह जाएं, कहीं पूरे भर जाएं, लेकिन उनको हम रिसाइकिल करके आपस में दे सकते हैं।
हम्म। हाँ। हम्म।
ऐसा करेंगे, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टमेंट और एग्जीक्यूशन और इम्प्लीमेंटेशन करना पड़ेगा Water सेक्टर में। मैं समझता हूं कि कम से कम 30 साल लगेंगे, तब ये जो लोग कहते हैं तब उनको हमेशा पानी मिलेगा।
हम्म। बिल्कुल। कटारिया जी, आप कुछ जोड़ेंगे इसमें?
जी बिल्कुल, मैं फिर वही बात कहना चाहूँगा कि ये एक मिसकंसेप्शन है कि पानी हर तरफ है। पानी हर तरफ ज़रूर है, लेकिन पीने योग्य पानी कितना है? मैंने पहले भी कहा पूरे विश्व में केवल दो प्रतिशत पानी पीने योग्य है, उसमें से करीबन आधा प्रतिशत लगभग ग्लेशियर्स में और ऐसी जगह है जहाँ पे हम एक्सेस नहीं कर सकते हैं। तो बचा केवल एक से डेढ़ प्रतिशत पानी जो पीने योग्य है, जिससे पूरे विश्व का काम चलता है। सो पहली एक मिसकंसेप्शन हटा देनी चाहिए कि सब जगह पानी है।
हम्म।
दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि इसी पानी को हमें रिसाइकिल करना है और यूज़ करना है। कमर्शियलाइजेशन होने से या अर्बनाइजेशन होने से पानी का यूज़ बढ़ा है, जिसके चलते हमने पानी को रिसाइकिल करना बंद कर दिया जो पहले ज़माने में हुआ करता था।
जी। हुआ करता था।
तो हमें उसको वापस लेकर के आने की बहुत सख्त ज़रूरत है।
हम्म।
तो अगर हम ये देखेंगे कि पानी रिसाइकलिंग, हमें हम एक टर्म यूज़ करते हैं वॉश।
हम्म।
पानी केवल साइलोज में नहीं या हम अकेले में नहीं देख सकते हैं, Water सैनिटेशन एंड हाइजीन। तो मतलब ये है कि अगर हम सैनिटेशन, जिसमें अनिल जी ने भी बात की कि कुछ पानी ऐसा है जो हम पीने योग्य दोबारा से कर सकते हैं, जैसे किचन वेस्ट है जिसे हम ग्रे Water भी बोलते हैं, ब्लैक Water को हम नहीं कर सकते जो हमारा टॉयलेट वेस्ट है। तो हमें इस चीज़ को वापस लेकर के आने की बहुत सख्त ज़रूरत है कि हम रिसाइकल कैसे करें और हम उन्हीं चीज़ों का प्रयोग करें जिसकी हमें ज़्यादा ज़रूरत है और उन क्रॉप्स को लेकर के आएँ जिन क्रॉप्स के थ्रू हम बेटर प्रोडक्टिविटी पा सकते हैं कम पानी के खर्चे पर।
बिल्कुल।
तो मेरा ख्याल ये अगर हम सोचें उस तरीके से तो पानी वापस हम उसी तरीके से यूज़ कर पाएंगे अगर हम उसकी महत्व को समझेंगे।
हम्म। बिल्कुल। चलते चलते आपसे भी टिप्पणी चाहेंगे डॉक्टर सिंह।
हाँ, मैं दो तीन चीज़ें पे थोड़ा स्ट्रेस देना चाहूँगा। पहली चीज़ तो ये है कि जो स्टोरेज है पानी का, उस पर हमें फोकस करना चाहिए। अगर आंकड़े बताते हैं कि चीन में हमसे पाँच गुना ज़्यादा पर कैपिटा स्टोरेज है, बराबर की पॉपुलेशन है।
जी हाँ।
और स्टोरेज का मतलब आपका छोटे भी हो सकते हैं, जैसे आपका तालाब हुआ छोटा सा, बड़ा तालाब हुआ, तो छोटा हो, मध्य का हो, बड़ा हो, कोई भी स्टोरेज स्ट्रक्चर हो, जो भी सिचुएशन वो देख के होना चाहिए, बहुत आवश्यक है। मतलब चाइना से मैच करें तो हम वन फिफ्थ हैं, तो पाँच गुना बढ़ाना चाहिए। एक तो ये है स्टोरेज, और साउथ में जैसे मैंने बताया टैंक बेस है, उनका डी डीसिल्टिंग करनी है, मैनेजमेंट में सबका सोल्यूशन हमारे पास टेक्नोलॉजिकल है। ये नंबर एक में बताना कहूँगा कि प्रबंधन। दूसरा, हम लोगों ने इतनी टेक्निक्स बना रखी हैं जल प्रबंधन की किसान के लिए, उनको अगर, क्योंकि जल को हम लोग वैल्यू नहीं दे रहे ना, तो किसान इंटरेस्टेड नहीं है, भाई मैं पाँच अगर परसेंट पानी बचा लूँगा क्या मिलेगा मुझे, तो उनके लिए इंसेंटिव देना बहुत ज़रूरी है।
जी बिल्कुल। हाँ।
और हमारे पास एक उदाहरण के लिए मैं देता हूँ, एक लेज़र लेवलिंग टेक्निक है, तो ज़मीन को समतल करना, तो उससे ही पंद्रह बीस प्रतिशत पानी बच जाता है।
हाँ। जी।
अब आप सोचिए पंद्रह बीस प्रतिशत का पानी का क्या है।
हम्म।
Agriculture हम लोग कहते हैं अस्सी प्रतिशत पानी इस्तेमाल हो रहा है, अगर उसमें हम दस परसेंट बचा लेते हैं एफिशिएंसी से, तो जो बाकी सेक्टर है ना इंडस्ट्री का, पानी का, उसमें चालीस परसेंट बढ़ जाता है
इजाफा इजाफा।
बढ़ जाता।
उसका अप्रो।
बिल्कुल।
बिल्कुल।
तो इतना मतलब एफिशिएंसी में, हाँ, तो उसको इतना, तो वो जो मारामारी होती है ना, तो वो नहीं होगी, समझे, पानी के पीछे।
कहीं बचत है तो कहीं उसका बढ़ भी जाता। जी। हाँ। जी।
तो ये इम्पोर्टेंट है कि इंसेंटिव्स हैं, लेज़र लेवलिंग है, ज़ीरो टिलेज है, हमारा रे, रेज्ड बेड सिस्टम है, मतलब बहुत सी ऐसी हैं जो ड्रिप और इरिगेशन के अलावा।
हम्म। बहुत सी ऐसी तकनीकें अलावा।
और जो सबसे मैं कहता हूँ कि जो हमारा अभी जो स्थिति है कि जो जो हमारा सरफेस Water कैनाल का है ना, मिसमैच है सप्लाई डिमांड, अगर उसको ही कर दें उससे बहुत फ़र्क पड़ जाएगा,
हम्म।
बिल्कुल।
आप समझे ना।
जी।
तो ये मैं कहूँ शायद दूसरी आवश्यकता है। वेस्ट Water की जो ये बात बता रहे हैं, वेस्ट Water की लिए प्राइवेट को बहुत ज़्यादा स्कोप है, क्योंकि वो इंडस्ट्री है, उनको पानी को करके सप्लाई करने के लिए, तो उसको एक रिसोर्स करके यूज़ करें, बोथ ड्रिंकिंग के लिए, डोमेस्टिक वेस्ट Water जैसी बात की, उसको आप ड्रिंकिंग के लिए कर सकते हैं। इंडस्ट्रियल वेस्ट Water है, हम लोगों ने ऑलरेडी टेक्निक्स बना रखी हैं, उसको आप कृषि के लिए कैसे इस्तेमाल करें।
जी।
तो ये सब अगर है, और दक्षता के जितना मैंने आपको बताया, बड़े आराम से जो है हम लोग 10 से 20 परसेंट जो हमें कृषि के लिए जो पानी आज इस्तेमाल हो रहा है, हमें कम करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
आगे जैसे है तो करना ही पड़ेगा, तो वो कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए पॉलिसी सपोर्ट बहुत आवश्यक है।
जी। बहुत ज़रूरी है।
और Jal Shakti या प्राइम मिनिस्टर कृषि सिंचाई योजना में मुझे उम्मीद है कि अगर जब इम्प्लीमेंट होंगी तो इन सबसे फ़र्क पड़ेगा।
बिल्कुल। विश्व मोहन जी, आपका क्या कहना रहेगा?
Uh, मेरा भी मानना है कि ये जैसा विकास जी ने कहा कि ये मिसकंसेप्शन है कि पानी सब जगह अवेलेबल है, ऐसा नहीं है। शायद हम लोगों ने कमी महसूस नहीं की है, बड़े अर्बन सेंटर्स में, सिटीज़ में प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप दूर दराज के जगह में चले जाएं, गांव में चले जाएं, पानी नहीं है, बिल्कुल नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
और जहाँ पे पानी है वो ग्राउंड Water पीने लायक नहीं है। तो पानी लगता है कि हमारे पास बहुत ज़्यादा है, लेकिन पानी है नहीं, इस्तेमाल करने पीने योग्य नहीं है, इसलिए संरक्षण की ज़रूरत है।
बहुत ज़्यादा है पर इस्तेमाल करने योग्य नहीं है। हम्म।
आ, सरकार अपना काम कर रही है, हम सबको अपना काम करना है पानी संचय करने में। प्राइवेट सेक्टर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, मीडिया का इंपॉर्टेंट रोल है अवेयरनेस क्रिएट करने में, और हम सब मिलके शायद इस हालत में पहुंचे कि हम Water को कंजर्व कर सकें और लंबे समय तक इसको यूज़ कर सकें।
बिल्कुल।
धन्यवाद।
बिल्कुल, तो आप चारों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग यहाँ पर आए और एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर इतनी अच्छी जानकारियाँ जो है वो आपने हमारे जो दर्शक हैं उन तक मुहैया करवाई। आप चारों का बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी के साथ यहाँ पर अब मैं आपको बता दूं कि हमने आज जल प्रबंधन को लेकर जो है वो अपने कार्यक्रम में बातचीत की और इससे पहले कि पानी की कमी एक भयावह रूप धारण कर ले, हम सबको जो है वो सचेत हो जाना चाहिए। तो आज के वाद संवाद में बस इतना ही। अगली बार फिर होगी आपसे मुलाकात एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आप देखते रहिए Doordarshan Kisan. नमस्कार।